नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Top Trending GK में। Railway RRB NTPC math series में आज सेट नंबर बयालीस है। इससे पहले हम इकतालीस सेट कंप्लीट कर चुके हैं। यदि आपको वो वाले सेट देखने हैं तो आप Playlist जाके चेक कर सकते हैं। बयालीसवां सेट 25 जनवरी 2021 को सेकंड पारी में हुआ था। सवाल यहाँ पर जो पहला पूछा गया था
वीडियो कंटिन्यू करें उससे पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करते हो, अपनी तैयारी को परखने के लिए, सही डायरेक्शन देने के लिए, टाइम मैनेजमेंट हो गया, इन सभी के लिए स्मार्ट वर्क के तौर पर आपको mock test लगाना बहुत ज़्यादा जरूरी है। mock test के लिए टेस्ट बुक आपके लिए बेहतरीन ऑफर ये लेकर आ रहे हैं। आप सारे एग्जाम्स के mock test एक ही पास के अंतर्गत अभी आप 12 मंथ के बजाय 14 मंथ की वैलिडिटी में ये पास अवेलेबल हो रहा है। इसमें भी यदि आप TTG के Coupon Code यूज़ करते हो तो आपको एक्स्ट्रा एक सौ बीस रुपये का डिस्काउंट होने पर ये टू एट्टी रुपये में इस डील को ग्रैब कर सकते हो, जिसमें सारे एग्जाम, चाहे आप एसएससी, रेलवे, बैंकिंग, डिफेंस या फिर अदर कोई भी स्टेट लेवल गवर्नमेंट एग्जाम्स हैं, इन सभी एग्जाम्स के mock test एक ही पास के अंतर्गत जो same exam pattern, same dashboard पर आधारित जो अटेम्प्ट कर सकते हो, जहां से आपकी पचास फीसदी तैयारी तो mock test से ही कंप्लीट हो जाएगी। तो ज़्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, या फिर आप टेस्ट बुक ऐप वेबसाइट वहां से भी TTG के Coupon Code यूज करते हुए इस डील को ग्रैब कर सकते हो।
कि अंडरूट सात बराबर प्लस अंडरूट सात प्लस अंडरूट सात प्लस अंडरूट सात इस प्रकार से दिया था और आगे अनंत तक जा रहा है ये, इसका मतलब अनंत तक जा रहा है। तो देखो इस सवाल को कैसे करेंगे, हम मान लेते हैं कि ये सारा x के बराबर है, ठीक है, x के बराबर है। अब जो इतना पार्ट बचा हुआ है यदि मैं उसको भी देखूं तो यहाँ से लेके अनंत, अनंत में कुछ जोड़ते हैं घटाते हैं तो कोई फर्क नहीं पड़ता है, तो इतना जो भाग है उसको भी मैं x लिख सकता हूँ। तो देखो यहां से मैं इसको क्या लिख सकता हूं, x plus x, ये x बराबर अंडरूट सात प्लस x इस प्रकार से लिख सकता हूं। इस पूरे का मान देखो x बराबर ये दे रखा है, तो यदि हम इसमें कुछ जोड़ते घटाते तो कोई फर्क नहीं पड़ता है, तो इतने का मान है जो अंडरूट सात प्लस ये भी x के बराबर ही होगा लगभग। तो मैंने इसकी जगह पर क्या रख दिया है, x रख दिया है, तो x बराबर अंडरूट सात प्लस x हो जाएगा। अब देखो यहाँ से अंडरूट हटाएंगे तो क्या आएगा हमारे पास, इधर तो स्क्वायर कर दिया है और इधर स्क्वायर करने पे सात प्लस एक्स हो जाएगा, अंडरूट हट चुका है। अब सबको एक तरफ ले आते हैं, माइनस एक्स माइनस सात, ये एक हमारी द्विघात इक्वेशन बन चुकी है, द्विघात इक्वेशन बन चुकी है। अब यदि आप नॉर्मल देखोगे कि सात के ऐसे टुकड़े करो कि मल्टीप्लाई करने पे तो सात आए और जोड़ने घटा घटाने पर एक आए, तो ऐसा कोई टुकड़ा आता नहीं है। इसलिए हमें क्या करना पड़ेगा, x का मान निकालने के लिए minus b plus minus under root b square minus four A C बटे टू ए, ये फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। तो यहाँ से हमारा क्या है, देखो एक्स स्क्वायर का जो गुणांक है वो हो जाएगा हमारा ए वन है, और x का जो गुणांक है क्या है माइनस वन, साइन के साथ देखेंगे और जो कांस्टेंट राशि है वो हो जाएगी हमारी सी, तो ये है माइनस सात, ये हो चुके हैं। अब आपको इसकी स, इस फॉर्मूले के अंदर मान रखने हैं। देखो b का मान जब हमने रखा तो यहाँ पर प्लस बन जाएगा क्योंकि एक माइनस पहले से था, plus minus under root b square एक फोर और ये सात आ रहा है तो यहाँ पर देखो सात माइनस का है तो ये भी प्लस का हो जाएगा और टू हो जाएगा, ये हो जाएगा। अब जब आप इन सबको रखोगे मान, यहाँ पर वन था, क्या था, वन रखा था। अब देखो सबको जोड़ोगे तो यहाँ वन आएगा प्लस माइनस, इनको मल्टीप्लाई करोगे तो वन प्लस अट्ठाईस आएगा और नीचे टू आएगा। और ज़्यादा सरल करने पर ये तो हो जाएगा वन प्लस माइनस अंडरूट अट्ठाईस और एक क्या हो जाएगा, उनतीस हो जाएगा बटे टू आएगा। ये आपको कौन से ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, ऑप्शन नंबर दो में दिखाई दे रहा है। सवाल नंबर ग्यारह, इसमें तीन के स्थानीय स्थानीय मानों का योग बताइए। जो पहला तीन दे रखा है उसका स्थानीय मान क्या होगा? स्थानीय मान होता है और एक अंकीय मान होता है। अंकीय मान यदि पूछता तो तीन का तीन ही हो जाता, और स्थानीय मान पूछा है इसलिए जो पहला वाला तीन है उसके पीछे कितनी संख्या है, तीन संख्या है, तो तीन जीरो लगा देंगे, three zero three zero zero zero, ये हो चुका है। दूसरा स्थानीय मान इसका कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा। दोनों को जोड़ दोगे तो कितना आ जाएगा, तीस तीस आ जाएगा। ऑप्शन नंबर चार हो चुका है। सवाल नंबर पंद्रह, निम्न को सरल रूप में व्यक्त करना है, ये दे रखा है आपको। तो यहाँ से आप पाँच से ये काटोगे तो पाँच बार कट जाएगा, तीन से तीन कट जाएगा। अब हमारे पास क्या बचा, एक बटे पाँच भाग एक बटे पाँच बचा है। या तो आप सिंपल देख रहे हो, ये देखो एक बटे पाँच से एक बटे पाँच कट चुका है और वन बच जाएगा। नहीं तो आप इस भाग के साइन को मल्टीप्लिकेशन के साइन में चेंज करते हो तो उल्टा हो जाता है जो पीछे आती संख्या है। तो यहाँ पाँच से पाँच कट जाएगा और एक आ जाएगा। ऑप्शन नंबर तीन हो चुका है। सवाल नंबर सोलह, चौबीस व्यक्ति किसी कार्य को पाँच दिन में पूरा कर सकते हैं तो छह व्यक्ति उस कार्य को कितने दिन में पूरा करेंगे? तो देखो टोटल वर्क का एक फॉर्मूला होता है, क्या होता है, देखो आदमी, कितने आदमी उस काम को कर रहे हैं, फिर उन आदमियों का एक दिन का काम, एक दिन का काम, ठीक है, और टोटल दिन कितने दिन लगे, ये है फॉर्मूला। तो देखो पहले वाले इस इक्वेशन से निकालें तो कितना होगा, चौबीस, चौबीस आदमी थे, एक आदमी का एक दिन का काम हमने यदि एम मान लिया और पाँच दिन में काम पूरा हुआ है तो ये हो चुका है टोटल काम। अब यदि इस काम को छः आदमी करें तो छः हो जाएगा, एक आदमी का एम ही है काम, और दिन पूछे गए हैं कितने तो हमने एक्स मान लिया। अब यहाँ से आप सरल करोगे तो एम से एम कट जाएगा, छः से ये चार बार कट जाएगा, तो एक्स का मान कितना आ जाएगा हमारे पास, बीस आ जाएगा, बीस आ जाएगा, क्योंकि चार और पाँच को मल्टीप्लाई करोगे बीस आ जाएगा, ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। सवाल नंबर सत्रह, वन प्लस टेन थीटा बराबर अंडर रूट थ्री है, तो इसका मान बताना है आपको, इसका मान बताना है।
तो मैं क्या करता हूँ, टेन का मान निकालता हूँ सबसे पहले, तो एक को उधर ले जाऊंगा तो टेन थीटा बराबर कितना आ जाएगा, under root three minus one आ जाएगा। अब टेन हमें पता है कि टेन बराबर होता है वन अपॉन कोट, तो यहाँ से इसको लिखोगे आप, ये हो चुका है। अब वन अपॉन कोट आया ये तो, तो कोट की वैल्यू यहाँ से उल्टा कर देते हैं इसको, तो ये भी उल्टा हो जाएगा। One upon under three minus one हमारी कोट की वैल्यू आ चुकी है। कोट की वैल्यू आ चुकी है तो अब हमें बस कोट की वैल्यू यहाँ पे रखनी है। तो अंडर थ्री हो चुका है और कोट की वैल्यू रखने पर नीचे अंडर थ्री माइनस वन हो जाएगा और माइनस वन ये हो चुका है। अब आप क्या करो, इसका एलसीएम लो। एलसीएम लेने पर क्या आता है, नीचे तो अंडर थ्री माइनस वन आ जाएगा, इधर अंडर थ्री और यहाँ पर अंडर थ्री प्लस वन इस प्रकार से हो जाए। यहाँ अंडर थ्री से अंडर थ्री कट चुका है, बचा ऊपर वन, नीचे अंडर थ्री माइनस वन। अब आप ऑप्शन में चेक कीजिए क्या ये दे रखा है, तो हम देखते हैं तो किसी भी ऑप्शन में नहीं दिखाई देता, जबकि नीचे दो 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 दिखाई दे रहा है, यानी हमें नीचे से अंडर तीन को हटाना पड़ेगा। अंडर तीन को हटाने के लिए आप क्या करोगे, ऊपर नीचे अंडर थ्री प्लस वन से विपरीत, यानी यहाँ माइनस साइन था तो यहाँ हम प्लस से मल्टीप्लाई ऊपर ऊपर और नीचे मल्टीप्लाई करते हैं। ऐसा क्यों करते हैं, क्योंकि ऐसा करने से नीचे से अंडर हट जाता है। तो देखते हैं नीचे बन जाएगा थ्री माइनस वन, ये हो चुका है, और ऊपर हमारे पास आ चुका है अंडर थ्री प्लस वन, तो अंडर थ्री प्लस वन और नीचे टू हो चुका है, ये आ चुका है। कौन से ऑप्शन में दिखाई दे रहा है आपको, ऑप्शन नंबर एक में दिखाई दे रहा है। सवाल नंबर उन्नीस, भुजा एक्स वाले समबाहु त्रिभुज में समबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफल और भुजा एक्स वाले वर्ग के वर्ग के क्षेत्रफल का अनुपात, यानी त्रिभुज की भी भुजा एक्स है और और वर्ग की भी भुजा एक्स है, यानी दोनों दोनों त्रिभुज की और वर्ग की भुजा सेम है, ठीक है। दूसरा त्रिभुज कौन सा है, समबाहु त्रिभुज है, तो समबाहु त्रिभुज का फॉर्मूला होता है अंडर तीन बटे चार ए स्क्वायर होता है, और इसी प्रकार से वर्ग का फॉर्मूला क्या होता है, ए स्क्वायर होता है। दोनों का भुजा कितना दे रखा है आपको, एक्स दे रखा है, तो यहाँ पर भी हमने एक्स रख दिया और यहाँ पर भी एक्स रख दिया, तो एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट चुका है, आया अंडर तीन बट्टे चार, यहाँ पर वन बचा है। देखो अब नीचे यहाँ पर चार है तो हम नीचे से हटाने की कोशिश करते हैं, तो हम क्या करेंगे, दोनों साइड एलसीएम लोगे तो इधर तो तीन आ जाएगा, इधर चार आ जाएगा। एलसीएम को काउंट नहीं करते हैं तो अंडर तीन बटे चार किसके अंदर दे रखा है, यही हमारा अनुपात हो चुका है, ऑप्शन नंबर एक। सवाल नंबर बाईस, ये एक संख्या दे रखी है, इसमें आठ का आंकिक मान बताना है। पहले स्थानीय मान की बात करी थी जो पिछला सवाल था, इसमें आंकिक मान, तो आठ का आंकिक मान आठ ही हो जाएगा। सवाल ऑप्शन नंबर चार। क्वेश्चन नंबर चौबीस क्या दे रखा है, यहाँ पर क्रय मूल्य आपको 850 दे रखा है, विक्रय मूल्य इतना दे रखा है, हानि पूछी है। जब हम इसको सरल करेंगे तो पाँच अनुपात चार में आ जाएगा, ये सत्रह से कटेगा जीरो जीरो से कट जाएगी, ये आ जाएगा। यानी पाँच की चीज़ जो खरीदी है एक रुपए की हानि पर उसने उसको चार में बेच दिया है, तो कितने की हानि हुई, एक की, किस पर, पाँच पर। और परसेंटेज बनाने के लिए सौ से मल्टीप्लाई करते हैं तो यहाँ से आपका आ चुका है बीस परसेंट। सवाल नंबर छब्बीस, छब्बीस में क्या कहा, एक विक्रेता एक रुपए में दस संतरे बेचता है और तीस परसेंट का लाभ कमाता है। यानी कि वो सौ रुपए की चीज़ को एक सौ तीस में बेचता है, दस रुपए में खरीदी हुई चीज़ को तेरह रुपए में बेचता है सरल करने पर, ठीक है, ये इनका अनुपात आ चुका है। उसने एक रुपए में कितने संतरे खरीदे ये कहा है। एक रुपए में कितने बेच रहा है, दस संतरे बेच रहा है। पूछा है एक रुपए में कितने खरीदे। जब रुपए बराबर दिए हुए हो आपको सवाल के अंदर, ऐसे सवालों में जब आपको रुपए बराबर दिए हुए हैं तो हम क्या कर सकते हैं, हम क्या करते हैं कि जो हमारा संतरों का अनुपात है वो उल्टा होता है, वो उल्टा होता है जो इनका लाभ, यानी कि जो क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य का अनुपात होता है उसका उल्टा होता है संतरों का अनुपात। यानी ये तभी होगा जब आपको जो रुपए है वो बराबर दिए हुए। तो यहाँ पर भी एक रुपए की बात करिए और बेचने टाइम भी एक रुपए की बात करिए, तो हमारा जो दस, दस का क्रय मूल्य था और तेरह में विक्रय मूल्य है, इस अनुपात में है, तो हम इसको उल्टा कर देंगे, तेरह अनुपात दस हो जाएगा। तो ये हो चुका है हमारा किसका अनुपात आ चुका है, अब ये आ चुका है संतरों का अनुपात, यानी कि सेम मूल्य पर खरीदे और बेचे गए संतरों का अनुपात आ चुका है। तो 10 की वैल्यू यहाँ पर 10 दे रखी है आपको, क्योंकि 10 संतरे बेचें यानी 10 अनुपात की वैल्यू 10 संतरे हैं, तो 13 अनुपात की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 13 संतरे हो जाएंगे, क्योंकि एक की वैल्यू एक हो जाएगी तो 13 की वैल्यू 13 हो चुकी है। यानी उसने एक रुपये में 10 संतरे खरीदे हैं, बेचे हैं और तेरह संतरे एक रुपये में खरीदे, यहाँ से ये मतलब है। दूसरा क्या है, दूसरा तरीका देखो, एक रुपये में उसने 10 संतरे बेचे, एक रुपये में यदि 10 संतरे बेचे तो एक संतरे का मूल्य कितना आ जाएगा, टोटल रुपए अपॉन 10 संतरे कर दिए, यानी एक बटे दस आ चुका है, एक बटे दस रुपये आ चुका है, एक संतरे का मूल्य आ चुका है। ये तो उसने बेचा है। अब हमारे पास परसेंटेज में दिया गया है कि कितने में, 100 रुपये की चीज़ को वो 130 में बेचता है, ठीक है, और एक का विक्रय मूल्य ये दे रखा है आपको, तो यहाँ से हमें क्रय मूल्य निकालना है एक सं, एक संतरे का, ठीक, ठीक है। तो देखो मान लिया मैंने एक संतरे का क्रय मूल्य x है और 130 के लाभ पर वो बेचता है, तो क्या आ जाता है, एक बटे दस रुपये आ जाता है जो विक्रय मूल्य आ चुका है उसका। जीरो से जीरो कट चुकी है, तो हमारे पास यहाँ x का मान क्या आ जाएगा, 10 से 10 कट चुका है, एक बटे तेरह आ गया एक संतरे का क्रय मूल्य। तो एक संतरे का क्रय मूल्य यदि तेरह आ गया तो एक रुपये में कितने बेचेगा, उल्टा कर दो, तेरह हो जाएगा। यानी तेरह संतरे वो बेचता है, ए तेरह संतरे खरीदता है एक रुपए में, बेच तो दस रहा है। तो ये हो चुका है आपका।
सवाल नंबर तीस, तीस में क्या पूछा है आपसे, मैसे पूछा है, मैसे एचसीएफ पूछा है। जब भी हमें भिन्न का एचसीएफ निकालना होता है तो हम क्या करते हैं, ऊपर वाले का तो एचसीएफ लेंगे और जो नीचे दे रखा है उनका एलसीएम लेंगे। तो ऊपर वालों का एचसीएफ लो आप, सबका जब एलसीएफ एचसीएफ लोगे तो क्या है सब में कॉमन, एक कॉमन है ऊपर तो एक आ जाएगा, और नीचे जब एलसीएम लोगे, एलसीएम जब आप लोगे तो यहाँ पर साठ आएगा तो एक बटे साठ आ जाएगा, ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। सवाल नंबर तैंतीस, तैंतीस में कोस एक्स माइनस वाई बराबर इतना दे रखा है आपको, कितना दे रखा है, कोस एक्स माइनस वाई की बात करते हैं तो अंडरूट तीन बटे दो दे रखा है। अब अंडरूट तीन बटे दो किसकी वैल्यू होती है कोस के अंदर, तो हमें पता है कि किसकी वैल्यू होती है, ये कोस तीस की वैल्यू होती है। कोस तीस का मान हम अंडरूट तीन रखते हैं तो अंडरूट तीन की जगह मैंने कोस तीस रख दिया है। यहाँ से देखो x minus Y यानी कि कोस ये बराबर ये है, तो यानी कि x minus Y बराबर तीस डिग्री हो चुका है। एक चीज़ तो ये आ चुकी है हमारे पास। दूसरा साइन दे रखा है, साइन x plus Y बराबर वन दे रखा है, तो वन में साइन किसकी वैल्यू होती है वन, साइन नब्बे की वैल्यू वन होती है, तो मैंने साइन नब्बे रख दिया है वन की जगह, ठीक है। तो यहाँ से x plus Y बराबर हमारे पास नब्बे आ चुका है, क्योंकि दोनों तरफ साइन साइन तो इसलिए कोण भी बराबर होंगे, x plus Y बराबर नब्बे हो चुका है। तो देखो x minus Y बराबर तीस आ चुका है। हम देखो x plus Y बराबर तो हमारे पास नब्बे है और x minus Y बराबर हमारे पास तीस आ चुका है। अब यहाँ से हम x का मान और y का मान निकाल सकते हैं। x कितना होगा, दोनों को जोड़ के दो से जब हमारे पास x plus Y का मान आ जाए और x minus Y का मान आ जाए तो ये इससे आगे जाना फिर हमारे पास एकदम आसान हो जाता है। कैसे करते हैं हम, दोनों को जोड़ेंगे, दो से भाग दे देंगे तो वो पहला वाला मान आ जाएगा यानी x का मान आ जाएगा। दोनों को घटा के दो से भाग दे देंगे तो वो दूसरा वाला यानी कि y का मान आ जाएगा। तो जल्दी से दोनों को जोड़ो, नब्बे और तीस जोड़ा एक सौ बीस बाई टू किया तो साठ आ चुका है, और दोनों को घटाओ साठ बट्टे दो करोगे तो तीस आ जाएगा, यानी x का मान साठ और y का मान तीस आ चुका है। कौन से ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर चार में। इनको आपको बैठ के सॉल्व नहीं करना है, उसमें टाइम लगेगा। सवाल नंबर चौंतीस, सोहन को अपने पुराने पंखे को पंद्रह सौ रुपये में बेचने पर बीस परसेंट की हानि हुई और उसे पंखे को किस मूल्य पर बेचना चाहिए कि बीस परसेंट का लाभ हो, यानी पंद्रह सौ है, पंद्रह सौ रुपये अब में बेचा है उसने, और क्या कह रहा है यहाँ पर बीस परसेंट हानि में बेचा है, यानी पंद्रह सौ अस्सी परसेंट की वैल्यू है। इसी प्रकार से उसको किसने में बेचना है, एक सौ बीस में बेचे तो यानी बीस परसेंट का लाभ, तो एक सौ बीस हो गया विक्रय मूल्य, ये एक सौ बीस में बेचे तो कितना लाभ होगा ये पूछा गया। तो यहाँ से ये दो आ जाएगा, तीन आ जाएगा, दो को यदि आप इससे काटते हो तो सात सौ पचास आ जाता है। अब आप इसको जब मल्टीप्लाई करोगे टू टू फाइव ज़ीरो आ जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर चार है यहाँ से। सवाल नंबर पैंतीस, पैंतीस में छः के स्थानीय मान और अंकीय मान दोनों का अंतर बताना है। पहले सबसे पहले सवाल जो आया था उसमें स्थानीय मान पूछा था, फिर अंकीय मान आया था। अब वाला जो सवाल है उसके अंदर स्थानीय मान और अंकीय मान दोनों पूछें तो छः का हम स्थानीय मान जब निकालते हैं तो कितना आएगा, पीछे जितनी संख्या है उतनी जीरो लगा दो, छः हज़ार। अंकीय मान कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। जब आप इनको घटाओगे, अंतर पूछा गया इसलिए घटाना है, तो ये फाइव नाइन नाइन फोर आ जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर दो है। सवाल नंबर छत्तीस, छत्तीस में देखो इनमें से किससे विभाज्य है ये, यानी कि इसका एक गुणनखंड पूछा गया है। अब देखो दो तीन कंडीशन दी होती है, एक तो दिया होता है अल्फा की पावर एन बीटा की पावर एन यदि दिया है तो ये किस से विभाजित होगा, यानी कि इसका एक गुणनखंड क्या होगा, अल्फा माइनस बीटा होता है। अल्फा की पावर एन और माइनस बीटा की पावर एन दिया हो तो इसका एक गुणनखंड ये होता है, चाहे एन सम हो और चाहे विषम हो, दोनों में से कुछ भी हो होगा एक गुणनखंड। तो पहली बात तो ये। दूसरी बात, बाई चांस यदि पावर सम हो गई तो ये वाला गुणनखंड तो होगा ही होगा, ये तो दोनों में है, वहां एक गुणनखंड और आ जाएगा अल्फा प्लस बीटा। बस ये ध्यान रखना है, जब सम होता है तो एक गुणनखंड अल्फा प्लस बीटा और होता है, अल्फा माइनस बीटा तो सम और विषम दोनों में होगा। और जब पावर, जब बीच में प्लस हो साइन तो क्या होगा, तब केवल हमेशा प्लस ही होगा, इसका एक गुणनखंड हमेशा अल्फा प्लस बीटा यानी प्लस वाला ही होगा। और इसके लिए एक कंडीशन है कि n विषम होना चाहिए, n कैसा होना चाहिए, विषम होना चाहिए, और n सम के लिए कोई है नहीं है। यानी जब जब n की पावर n जो n power है वो यदि सम है तो उसका कोई गुणनखंड नहीं होगा। तो ये हो चुके हैं। तो हमें याद किस प्रकार से रखने हैं, आप ऐसे ध्यान रखिए, प्लस वाले का प्लस वाला होगा पहली बात तो, माइनस वाले का माइनस वाला होगा, और और बाई चांस माइनस में सम आ जाए तो उसका एक प्लस वाला भी गुणनखंड होगा। बस इतना ध्यान रख लीजिए। और बाकी ये थोड़ा सा कि ये प्लस वाले में विषम वाला, प्लस में हमेशा पावर विषम होनी चाहिए। तो अब यहाँ से देखो हमारे बीच में साइन कैसा है, प्लस है, पावर कैसी है, विषम है, तो यानी इसका एक गुणनखंड होगा और कौन सा होगा, अल्फा प्लस बीटा ये होगा। तो दोनों को जोड़ो, यहाँ पर अल्फा का मान इकतालीस है और बीटा का मान तैंतालीस है, इकतालीस प्लस तैंतालीस करोगे तो चौरासी आ जाएगा, ऑप्शन नंबर यहाँ से दो हो जाएगा। सवाल नंबर चालीस, वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसे इसमें जोड़ने पर प्राप्त संख्या इससे विभाजित होती है। यानी माना मैंने इसमें x जोड़ दूं, अब जो संख्या आएगी, ठीक है, जोड़ने पर जो संख्या आई है वो इन सब से विभाजित है, यानी इन सब से विभाजित है तो इनका हमें एलसीएम लेना पड़ेगा।
इनका यदि आप एलसीएम लोगे तो कितना आएगा, यहाँ से बारह आ जाएगा। हाँ, बारह में सबका भाग जा रहा है तो बारह आ चुका है इनका एलसीएम, यानी कि बारह का आ रहा है। बारह का मतलब तीन का भी भाग जाएगा और चार का भी, चार का भी, और चार का मतलब क्या है, दो का भी भाग जाएगा। ये हो चुका है, यानी उसमें तीन का भी जा सकता है, चार का भी जा सकता है, दो का भी भाग जा सकता है। तो अब देखो हमारे पास जो संख्या आएगी, दो का भाग देखते हैं पहले। दो का भाग का मतलब क्या है, लास्ट संख्या सम होनी चाहिए जोड़ने के बाद, यानी छह में कुछ जोड़ा जाएगा उसके बाद सम संख्या कब आएगी, जब उसमें सम संख्या जोड़ी जाएगी। यदि मैं इसमें सात जोड़ देता हूं तो पीछे विषम आएगा, सात जोड़ने पर कितना आएगा, पीछे तीन आएगा जो कि विषम है, यानी कि इसमें x का जो मान है वो सम ही जोड़ा जाएगा तभी तो सम संख्या आएगी। तो देखो सम किस में है, ऑप्शन नंबर एक में दिखाई दे रहा है, तो ये हो सकता है और चार हो सकता है, ये नहीं हो सकते। दो ऑप्शन हमारे कट चुके, अब बचे दो ऑप्शन। अब हमारे पास क्या है, तीन का देखेंगे चेक करके हम। देखो तीन का किस में जा रहा है, तीन का कैसे चेक करते हैं, सभी संख्याओं को जोड़ना पड़ता है हमको। तो हमारे पास संख्या थी तीन ना, ये थी तीन चार नौ छः, इसमें यदि आप आठ जोड़ोगे तो संख्या क्या बन जाएगी, हमारे पास बन जाएगी ये चार पैंतीस जीरो चार बन जाएगी। और यदि चार जोड़ोगे इसके अंदर तो क्या बन जाएगी संख्या, ये बन जाती है पैंतीस सौ बन जाती है। तो ये दो संख्याएं आ चुकी है। अब उसने कहा है वह छोटी से छोटी संख्या, तो हम सबसे पहले इसको जोड़ लेते हैं कि छोटी संख्या चार है, बड़ी संख्या आठ है, तो छोटी से छोटी संख्या क्या जोड़ी जाएगी, उसमें इनका भाग चला जाए। तो अब देखो तीन और पाँच को यदि जोड़ते हैं तो आठ आता है, और आठ में तीन का भाग नहीं जाएगा, इसलिए ये संख्या तीन से विभाजित नहीं है, अतः ये संख्या नहीं हो सकती, ये कट चुका है। तो वैसे ही हमारा ऑप्शन नंबर एक हो गया इसको देखते ही। बाकी चेक कर लेते हैं, तीन और पाँच आठ होते हैं और चार बारह होते हैं, बारह में तीन का भाग जाता है, इसलिए ये संख्या हो चुकी है। ऑप्शन नंबर एक हमारा हो चुका है कि उसमें आठ जोड़ोगे तो इनसे पूरी पूरी विभाजित होगी वो। सवाल नंबर बयालीस, दो सम बहुभुजों की भुजाओं की संख्याओं का अनुपात एक अनुपात दो है। दो सम बहुभुजों की भुजाओं की संख्या का अनुपात कितना है, एक अनुपात दो है। देखो दो क्या है, बहुभुज है, सम बहुभुज, यानी उनकी सभी भुजाओं की लंबाई बराबर है, यानी कि पहले में यदि एक भुजा है तो दूसरे में दो, यदि पहले में दो भुजा है तो दूसरे में चार, कि पहले की डबल है दूसरे के अंदर। ये तो भुजा, पहले का एक आंतरिक कोण आपको कितना दे रखा है, 140, यानी प्रत्येक आंतरिक कोण 140 डिग्री का है, और पूछा है कि दूसरे का जो आंतरिक कोण है वो कितना है, हमने मान लिया x है। अब देखो यहाँ पर ये निकालने के लिए आपको दो फॉर्मूले पता होने चाहिए। पहला कि जब कोण दिया हो, आंतरिक कोण दिया हो और भुजा कैसे निकालेंगे, तो माना n भुजा है हमारी और कोण है।
और थीटा कोण मान लिया। तो जब कोण दिया हो तो भुजा निकालने के लिए फॉर्मूला होता है 360 बटे 180 माइनस थीटा, ये फॉर्मूला हो गया। और जब भुजा दी और कोण निकालना होता है तो हम करते हैं two N minus two N minus four into नब्बे बट्टे एन, ये हो जाएगा। तो ये दो फॉर्मूले हैं, पहला फॉर्मूला आपको भुजा निकालने का है, दूसरा आपको आंतरिक कोण निकालने का है। तो सबसे पहले मैं मैं देखो क्या दे रखा है, कोण दे रखा है, तो यहाँ से हम भुजा निकाल लेंगे। तो जब पहला वाला फॉर्मूला रखोगे आप 360 180 माइनस 140 करोगे तो यहाँ से 360 आ जाएगा। एन का मान निकाल रहे हैं भुजा का, तो ये आ गया 40, सरल करने पर 9 आ जाएगा। यानी कि पहले वाले में बहुभुज में 9 भुजाएं हैं, यानी कि ये 9 एक 9 के बराबर है, अनुपात इनका एक अनुपात दो है, तो दूसरे में 18 भुजाएं हो जाएगी। अब हमारे पास दूसरे बहुभुज की भुजाएं आ चुकी है जो कि है 18, तो भुजाएं आ चुकी है। तो अब हम क्या करें, अब हम देखो फॉर्मूला लगाते हैं थीटा कोण निकालने का, क्योंकि हमसे आंतरिक कोण पूछा है, तो भुजाएं दियो तो कोण निकालने का फॉर्मूला कौन सा है, ये वाला फॉर्मूला लगा देंगे। तो हमारे पास भुजाएं हैं 18, एन की जगह 18 रख देंगे, मान 18 रख दिया, इंटू नब्बे बट्टे अठारह, ये हो चुका है। सरल करोगे तो दो को 18 से 36 माइनस चार बत्तीस आएगा, इंटू नब्बे बट्टे अट्ठारह। अब 18 से 90 पाँच बार जाएगा और इसको आप मल्टीप्लाई करोगे तो 160 डिग्री आ चुका है दूसरे का कोण, यानी x का मान हमारा कितना आ चुका है 160 डिग्री। तो 160 आपको कौन से ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर तीन में दिखाई दे रहा है। सवाल नंबर तैंतालीस, अब देखो यहां से देखने पर ये हो चुका है हमारा a इंटू ए, यानी कि ए स्क्वायर हो चुका है, ये बी स्क्वायर हो चुका है। तो ये बीच में कुछ ऐसा फॉर्मूला बना होगा टू ए बी, इस प्रकार से बना होगा, तो हमें इसको चेक करने की जरूरत नहीं है। तो हमारे पास फॉर्मूला आ चुका है A square minus two A B plus B square. ये किसके बराबर होता है, ए माइनस बी के बराबर, ए माइनस बी के होल स्क्वायर के बराबर होता है। अब ए आपको पता चल रहा है 8.75 है और बी बराबर इतना दे रखा है। यदि हम इनको लिखेंगे तो थोड़ा टाइम लगेगा, डायरेक्ट सॉल्व करोगे तो आपको वो भी टाइम नहीं लगने वाला। ए में से बी घटाना है कि सेवन पॉइंट पिचहत्तर पॉइंट पिचहत्तर घट चुका है, बचा आठ सात, तो एक आएगा आंसर, डायरेक्ट हो जाएगा। मगर मैं यदि समझाना है इसलिए मैं यहाँ पर आपको लिख के दिखा रहा हूँ। 8.75 हो चुका है ए का मान और बी का मान हो चुका है सात पॉइंट ये हो चुका है, पूरे का होल स्क्वायर घटाओगे तो एक बचेगा आपके पास, एक का स्क्वायर बराबर एक आ जाएगा, ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा।
सवाल नंबर 49, 2.6 वर्षों को आप वर्षों, महीनों और दिनों में किस प्रकार से लिखेंगे? ठीक है, तो तीन चीजें हैं, तीन भागों में सबसे पहले बांट लेते हैं। पहली चीज है वर्ष, दूसरी चीज है महीने और फिर आता है दिन। ठीक है, तो वर्ष से महीनों में जाओगे तो कितने महीने होते हैं एक वर्ष में? 12, और दिन कितने होते हैं? 30। तो सबसे पहले 2.6 दे रखा था, तो यहाँ से दो तो हमारे कितने हो चुके हैं? वर्ष हो चुके हैं। ठीक है, अब हमारे पास बचे पॉइंट सिक्स, पॉइंट वालों को हम आगे चेंज करेंगे महीनों में, इसलिए हमें महीनों में व्यक्त करने के लिए इसको 12 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। जब हम इसको 12 से मल्टीप्लाई करोगे तो 6 को यदि 12 से करते हैं तो कितना आएगा? 72 आता है, 72 आता है। और पॉइंट कितने के बाद है? एक के बाद, तो यानी कि 7 हमारे महीने आ चुके हैं और आगे जो भी पॉइंट आया है उसको हम आगे ले चलेंगे पॉइंट टू। अब इसको 30 से मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि हमें महीनों को दिन में व्यक्त करना है और एक महीने में 30 दिन होते हैं। अब आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा? 60 आएगा। पॉइंट कितने के बाद? एक के बाद है, यानी 6 दिन आ चुके हैं। और बाकी बाद में क्या बचा है? पॉइंट के बाद 0 बचा है, यानी कि 2 वर्ष 7 महीने और 6 दिन। कौन से ऑप्शन में? ऑप्शन नंबर 4 में दिखाई दे रहा है। सवाल नंबर बावन, बावन, एक रेलगाड़ी 90 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चल रही है और 15 मिनट के अंदर कितने मीटर में दूरी पूछी गई है? 15 मिनट में कितनी दूरी तय करती है? देखने में तो काफी सरल सवाल लग रहा है, मगर थोड़ा सा इसमें क्या चीज है कि यहाँ पर किलोमीटर में दे रखा है, यहाँ मिनट में दे रखा है और हमसे मीटर में पूछा है, इसलिए ये सवाल पूछा गया है उसने। तो देखो क्या करेंगे, सबसे पहले हम इसको मीटर प्रति सेकंड में चेंज कर लेंगे। तो 90 को मीटर प्रति सेकंड में चेंज करोगे तो किससे मल्टीप्लाई करते हैं? पाँच बटे अठारह से मल्टीप्लाई करते हैं। यहाँ से आप काटोगे तो 5 आ जाएगा, ये 25 आ चुका है, यानी कि हमारे पास अब चाल 25 मीटर प्रति सेकंड आ चुकी है। अब ये मिनट में है तो इसको भी हम सेकंड में चेंज करोगे तो सेकंड में चेंज करने के लिए हम क्या करेंगे, 60 से मल्टीप्लाई कर देंगे। 60 से मल्टीप्लाई कर दिया है, ये बन चुका है। अब हमें बस चाल निकालनी है, दूरी निकालनी है। तो दूरी बराबर क्या होता है, चाल इंटू समय, चाल इंटू समय होता है। ठीक है, चाल कितनी है हमारी, 25 दे रखी है, और समय कितना है, 15 इंटू साठ दे रखा है, ये हो चुका है। अब देखो 15 को 60 को हम 25 से मल्टीप्लाई कर देते हैं, कितना आएगा, 150 आ जाता है और एक और जीरो आ चुके, इंटू 15 है। 15 को 15 से मल्टीप्लाई करने पर 225 आता है और पीछे दो जीरो आ गए। कौन सा ऑप्शन, ऑप्शन नंबर 2। सवाल नंबर 53, 15 पुरुष या 25 महिला एक खेत की फसल को 22 दिन में काट सकते हैं, 9 पुरुष और 18 महिलाएं। देखो या तो वही टोटल काम कैसे निकालते हैं हम, आदमी।
आदमी इंटू एक आदमी का एक दिन का काम, एक दिन का काम इंटू टोटल जितने दिन लगे। तो पहले में क्या दिया गया है पंद्रह। अब देखो यहाँ पर पुरुष दे दिए और महिलाएं दे दी, तो हम पुरुष के लिए क्या करेंगे, पुरुष का एक दिन का काम एम मान लिया है और कितने दिन में कर रहे हैं, पुरुष भी बाईस दिन में कर रहे हैं या फिर पच्चीस महिलाएं, महिलाओं को वुमेन यानी एक दिन का काम महिलाओं का डब्लू से व्यक्त कर दिया है और ये भी बाईस दिन में ही पूरा करती है, इस प्रकार से दे दिया है। अब यहाँ से हम यदि सरल करें तो देखो इससे बाईस से तो बाईस कट चुका है और ये कितने से कितना कट चुका है, तीन पाँच, इस प्रकार। तो हमारे पास मैन वुमेन रेशियो क्या आ चुका है, पाँच बटे तीन आ चुका है, ये आ चुका है, ठीक है। तो अब हमारे पास मैन वुमेन का आ चुका है कि मैन एक एक दिन में काम पाँच अनुपात करता है और वुमेन तीन अनुपात करती है। अब हमें निकालना है नौ पुरुष और अठारह महिलाओं को इसे काटने में कितने दिन लिखे लगे, यानी नौ पुरुष और अठारह महिलाओं का काम निकालना है कि कितने दिन में वो इसे कंप्लीट कर देते हैं। तो देखो सबसे पहले तो हमें टोटल काम निकालना पड़ेगा, ये भी टोटल काम है और इससे भी टोटल काम आ जाएगा। तो m का मान यहाँ पर रख दो, पुरुष एक दिन में कितना बनाता है, पाँच बनाता है, तो पंद्रह इंटू पाँच इंटू बाईस करोगे तो कितना आ जाएगा, ये एक दिन का काम आ चुका है, हम इसको अब सॉल्व नहीं करेंगे, बस ऐसे ही रहने देंगे। बाकी ये काम किसके बराबर होगा, नौ पुरुष और अठारह मिलकर भी तो वो काम कर रहे हैं, कितने दिनों में पूछा गया है, एक्स मान लिया हमने। अब देखो यहाँ मैन कितना पाँच रखोगे और वुमेन का तीन रखोगे, तो पाँच रखने पर कितना आ जाता है, पैंतालीस आ जाता है, तीन रखने पर चौपन आ जाता है, इंटू एक्स हो गया है, ठीक है। तो वापस लिख ले पंद्रह पाँच इंटू बाईस बराबर किसके है, पैंतालीस और इनको जोड़ोगे तो नाइन नाइन आ जाएगा, इंटू एक्स आ जाएगा। अब देखो ये ग्यारह से दो बार कटेगा और ये नौ बार कटेगा, एक तो ये कट चुका है। अब अब क्या कटेगा, पहले तो हम x को एक तरफ रख लेते हैं और बाकी सबको दूसरी तरफ ले जाते हैं। पाँच इंटू दो बट्टे नौ ये बचा है हमारे पास। अब तीन के पाड़े से ये पाँच बार कट जाएगा और ये तीन बार कट जाएगा, तो हमारे पास आ चुका है पच्चीस और नौ, पच्चीस और दो पचास, पचास बटे तीन ये आ चुका है। अब तीन का भाग इसमें दोगे तो कितनी बार जाएगा, पहले तो एक बार चला गया, अब बचा बीस, बीस में छः बार अट्ठारह आता है, अट्ठारह बार चला गया, बटा बचा कितना, दो बचा तो दो बटे तीन आ चुका है। इतने दिन में दोनों मिलकर काम कंप्लीट कर लेंगे। सवाल नंबर छप्पन, x का वह मान ज्ञात कीजिए जो समीकरण इसको संतुष्ट करता है।
यानी कुछ नहीं करना, x का मान निकालना है। कैसे निकालेंगे, x square plus a square है और इस जो होल स्क्वायर है इसको ओपन कर लो, तो ओपन करने पर बी स्क्वायर आ जाएगा, एक एक्स स्क्वायर आ जाएगा और एक माइनस टू बी एक्स ये आ जाएगा, ये आ चुका है। अब एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट जाएगा क्योंकि यहाँ पर भी प्लस है और बराबर के उधर भी प्लस का है, तो ये कट चुके हैं। अब यहाँ से हमें एक्स का मान निकालना है, तो मेरे को इस बी स्क्वायर को इधर ले जाता हूँ, तो a square minus b square बराबर कितना आ गया, माइनस टू बी एक्स ये हो चुका है। ठीक है, पहली चीज तो ये। अब देखो यहाँ पर हमें माइनस है तो यहाँ से हम माइनस कॉमन ले लेते हैं। माइनस कॉमन लेने पे क्या होगा, ए तो हमारा माइनस का हो जाएगा और बी प्लस का हो जाएगा। ठीक है, उल्टा हो जाता है साइन कॉमन लेने पर। कॉमन ले लिया, इधर भी माइनस था बी एक्स, तो माइनस से माइनस कट गया, ये बचा। अब b square minus a square और टू बी को भी इधर ले आता हूँ, तो ये x के मल्टीप्लिकेशन में इसलिए नीचे भाग में चले जाएंगे, टू बी बराबर x आ जाएगा। तो x का मान आपका कितना आ चुका है, x का मान आ चुका है b square minus a square बटे टू बी, ऑप्शन नंबर एक हो चुका है। सवाल नंबर सत्तावन ये दे रखा है। अब कहा है x माइनस तीन से विभाजित करने पर शेष क्या बचेगा। ठीक है, तो इसको कैसे करेंगे कि शेषफल क्या बचेगा कि यहाँ से x माइनस तीन है, जो x माइनस तीन को हम यदि जीरो के बराबर रखें तो क्या आता है हमारा x का मान तीन आता है। तो इस तीन को अब हम इस इक्वेशन में रखेंगे तो जो मान आएगा वही हमारा शेषफल है, और यदि कोई शेषफल नहीं बचता इसको डिवाइड करने पर तो जीरो आता मान। तो देखो उसने कहा क्या शेषफल आएगा, अब इसमें आप मान रखो, जब x की पावर फोर यानी x रखा यहाँ पर तीन की पावर फोर करने पर कितना आता है, इक्यासी आता है। फिर तीन तीन की पावर तीन करने पर कितना आता है, तीन की पावर तीन करने पर कितना आता है, सत्ताईस आता है। तीन की पावर दो करने पर कितना आएगा, नौ आएगा। तीन प्लस वन ये आ चुका है सारा। देखो अब सत्ताईस और तीन कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा। तो ये तो हो चुके हैं तीस हो चुके हैं। तीस में आप अस्सी जोड़ते हो तो एक सौ दस आते हैं, एक और जोड़ दोगे और एक और एक दो, एक सौ दस और एक सौ बारह आ चुके हैं। एक सौ बारह में से अब हमको नौ घटाना है, नौ घटाओगे तो कितना बचेगा, एक सौ तीन बच जाएगा। ये हो चुका है हमारा ऑप्शन नंबर चार, इतना शेष बचेगा। सवाल नंबर उनसठ, उनसठ में क्या दे रखा है, ये तो हो चुका है ए क्यूब और यहाँ पर प्लस बी क्यूब ऊपर इस प्रकार बन चुका है। तो a cube plus b cube को जब हम इस फॉर्मूले को ओपन करते हैं तो क्या बनता है हमारे पास, सबसे पहले तो ए प्लस बी आ जाएगा, यानी बीच में जो साइन है वो वैसा का वैसा लिख देते हैं। फिर आता है a square minus b square.
A square minus A square minus A B plus B square ये बच जाता है, ठीक है, ये हो चुका है ऊपर। और नीचे जब देखते हैं तो क्या बनता है हमारे पास, नीचे आया है हमारे पास A square minus A B plus B square, ये बन चुका है। तो अब हम इसको एक बार लिख लेते हैं अच्छे से कि हमारे पास ऊपर तो आया था A plus B, A square minus A B plus B square, और नीचे क्या आ चुका है A square minus A B plus B square, ये दे रखा है आपको। अब यहाँ से ये कट जाएगा, बचेगा क्या, ए प्लस बी ये बचेगा। अब वापस से आप मान रख दो, ए का मान कितना है पॉइंट सिक्स और बी का मान कितना है पॉइंट सेवन है, दोनों को जोड़ोगे तो कितना आता है तेरह, वन पॉइंट थ्री आ जाएगा, ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। सवाल नंबर साठ, साठ में क्या है, एक्स के पैंतीस परसेंट का पैंतीस परसेंट कितने परसेंट के बराबर है। सबसे पहले तो आप इस परसेंटेज को सॉल्व करो, x का पैंतीस परसेंट यानी x को हम इस प्रकार से लिख देते हैं, x का पैंतीस परसेंट, ठीक है, और इसका भी पैंतीस परसेंट, तो इस प्रकार से हो चुका है। अब यदि हम इसको सॉल्व करते हैं तो ये सात और बीस से कट जाता है, इसे भी यदि सात और बीस से कट जाएगा, ठीक है, आगे कुछ कट रहा है नहीं कट रहा, तो x आ चुका है चौदह बटे चार सौ, इस प्रकार से आ चुका है। अब देखो मैं इसमें चार का भाग देता हूँ ऊपर, नीचे से ऊपर चार का यदि भाग देता हूँ तो कितना बचता है मेरे पास, भाग देने पर कितना बचता है, चार एकम। क्यों भाग दिया मैंने, क्योंकि कट तो रहा नहीं है ये। अब हम देखो यहाँ पर, ये देखो यहाँ पर पॉइंटों में आंसर आ चुका है, इसलिए मैं अब यहाँ से चार का भाग दे देता हूँ और सौ को नीचे छोड़ देता हूँ, क्योंकि यहाँ पर हमें वापस से परसेंटेज बनाना है, ठीक है। तो सौ को तो मैंने नीचे छोड़ दिया है और चार बचा नीचे, चार का भाग दिया चौदह के अंदर, कितना आएगा, चार तीय बारह, तीन बार गया, ठीक है, चार तीय बारह, सात, सात और सात, देखो यहाँ है ना थोड़ी सी हमसे गलती हो चुकी है, क्या आएगा, जब ऊपर मल्टीप्लाई करोगे तो 49 आएगा, चौदह नहीं आएगा 49, और नीचे 400 ही आएगा, ये आ चुका है। अब देखो चार का हम इसमें भाग देंगे, क्यों, क्योंकि हमको परसेंटेज में बनाने के लिए सौ आया था जो तो नीचे रख लिया हमने ऐसा का ऐसा, फिर बाद में इस सौ को हटा के हम परसेंटेज के साइन में चेंज कर देंगे, बाकी नीचे चार बचा। अब चार का यदि आप भाग दोगे तो चार एकम चार, चार दूनी आठ, पॉइंट फिर लगेगा, बचा कितना दस, दस में दो बार जाएगा और फिर पांच बार जाएगा, ये आ चुका है। अभी जो नीचे सौ है इसको यदि हम हटा देते हैं तो किस प्रकार से लिख लिख सकते हैं, x का 12.25 परसेंट ये भी लिख सकते हैं। यानी कि अब इंटू का जो साइन है उसको हम लिख सकते हैं x का 12.25 परसेंट, एक्स का 12.25 परसेंट ये हो चुका है। तो ये कहाँ मिल रहा है आपको, ऑप्शन नंबर एक में मिल रहा है, तो हमारा ऑप्शन नंबर एक हो चुका है यहाँ से। सवाल नंबर 68, दस वर्ष पहले x की आयु पाँच वर्ष थी और उसकी आयु y की आयु की आधी थी। अब जब ये सवाल करोगे तो इस पहली लाइन को आपको पढ़ने की भी जरूरत नहीं है, इसका कोई मतलब नहीं है, ये ये आपको यहाँ पे टाइम खराब करने के लिए दिया गया है। अब देखो आगे बढ़ो, उस समय जेड की आयु अपने भाई पी से आठ वर्ष कम थी, यानी कि दस वर्ष पहले जेड की आयु अपने भाई पी से आठ वर्ष कम थी। ठीक है, दो लोग हैं, एक जेड है एक पी है। जेड की आयु अपने भाई पी से आठ वर्ष कम थी और जेड की आयु कितनी दे रखी है, अट्ठारह, यानी इसकी आयु अट्ठारह दे रखी है और ये कह रहा है कि पी से इसकी आठ कम है, तो पी की कितनी हो जाएगी दस वर्ष पहले, पी की हो जाएगी, इसमें आप आठ जोड़ दो छब्बीस हो जाएगी। ठीक है, अब वर्तमान में पूछी है कि जेड और पी की अनुपात क्या, उनकी आयु का रेशियो क्या है, तो ये तो इनका दस साल पहले का था, दस वर्ष पहले, तो वर्तमान क्या हो जाएगा, वर्तमान की बात करें तो इसको आप इस वर्तमान में दस जोड़ना पड़ेगा, ये हो जाएगा अट्ठाईस और यहाँ से हो जाएगा छत्तीस, तो वर्तमान ये हो चुका है। अब आप इसको सरल करोगे तो ये सात से चार से कटेगा सात बार और ये चार से कटेगा नौ बार, तो सात अनुपात नौ आ चुका है, ऑप्शन नंबर दो यहाँ से। सवाल नंबर सिक्सटी नाइन, ये आंकड़े दिए गए हैं, माध्यिका निकालनी है और बहुलक निकालना है। ठीक है, तो देखो हमें पता है कि माध्यिका क्या होती है, बीच वाली संख्या होती है। यदि विषम है तो एक संख्या होगी बीच में और सम है तो दो संख्या होगी, दो संख्या है तो दोनों को जोड़ के दो का भाग दे देंगे। ठीक है, अब टोटल हम संख्या गिनते हैं, तीन और तीन छः और तीन नौ और एक दस, यानी टोटल दस संख्याएं हैं। दस का मतलब बीच में कौन सी संख्या, एक तो पांचवी संख्या और एक छठी संख्या, ये दो संख्याएं आएगी। अब देखो यदि आप इसको लिखते हो तो भी थोड़ा टाइम खराब होता है, डायरेक्ट कैसे करेंगे, सबसे छोटी संख्या देखो, एक तो ये दो हो गया, एक ये दो हो गया, दो तक चले गए। अब तीसरी संख्या क्या है, तीन और तीन है क्या इसमें, ये चौथी संख्या, ये पांचवी संख्या, पांचवी संख्या हो चुकी है, यानी पांचवी संख्या कितनी आ चुकी है, तीन आ चुकी है। आगे बढ़ो, छठी संख्या पांच और सातवीं संख्या पांच, यानी छठी संख्या कितनी आ चुकी है, पांच आ चुकी है। तो बीच वाली दोनों संख्याएं हमें मिल चुकी है, ये कितनी होगी, तीन प्लस पांच बटे दो, यहां से करा तो कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा, यानी माध्यिका हमारी कितनी आ चुकी है, चार आ चुकी है।
अब बहुलक पूछा है, बहुलक वो होता है जो सबसे ज़्यादा बार आए, तो सबसे ज़्यादा बार हमें पता है तीन आया देखने पे, तो तीन हो चुका है बहुलक और माध्यिका हो चुकी है चार। तो कहाँ दिखाई दे रहा है? ऑप्शन नंबर दो में दिखाई दे, दे रहा है। तो इस प्रकार से कर सकते हैं आप इसको, बिना लिखे टाइम बचेगा आपका। बाकी हम कर लेते हैं इसको लिख के भी। देखो सबसे छोटी संख्या सबसे पहले लिखते हैं, लाइन से अरेंज कर रहे हैं, दो और दो, फिर तीन आया, फिर तीन, फिर तीन, फिर पाँच है, पाँच दो बार आया, इस प्रकार से लिख लिया। उसके बाद में सात, सात भी दो बार आए, फिर नौ, इतनी संख्या है टोटल। और देखो ये पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, छठी, ये बीच वाली दो संख्याएं हैं तीन और पाँच। तो तीन प्लस पाँच बाई टू करोगे तो कितना आ जाएगा? चार आ जाएगा। ये हमारी माध्यिका है। और सबसे ज़्यादा बार नंबर कौन सा आ रहा है? तीन आ रहा है, तो तीन हमारा हो जाएगा बहुलक हो जाएगा। इस प्रकार से सवाल नंबर सत्तर, एक आयताकार मैदान की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात छह अनुपात पाँच है। यदि चौड़ाई लंबाई से पच्चीस मीटर कम है तो मैदान का परिमाप ज्ञात कीजिए। ठीक है, अब देखो लंबाई और चौड़ाई का इतना दे रखा है और चौड़ाई लंबाई से पच्चीस कम है, परिमाप पूछा है। तो देखो यहाँ सिक्स एक्स मान लिया इसको और फाइव एक्स मान लिया। ठीक है, हमेशा आप जब भी आयत और ये वाले सवाल करो, आयत वर्ग, इसमें यदि अनुपात दिया हुआ आप जरूर x जरूर मानना, क्योंकि बाई चांस यदि क्षेत्रफल होता तो ये अनुपात हम छः अनुपात पाँच लिख लेते तो गलती हो सकती है, क्योंकि वहाँ मल्टीप्लिकेशन में एक्स स्क्वायर बनेगा, यदि आप लिखोगे नहीं x साथ में तो वो मान आपका गलत आ जाएगा। इसलिए जब भी आप क्षेत्रमिति की क्वेश्चन करते हो उसके अंदर आप अनुपात के अंदर x जरूर मानिए। तो सिक्स एक्स फाइव एक्स हो चुका है इनका अनुपात। अब क्या कहा गया है, चौड़ाई है ना लंबाई से पच्चीस कम है, यानी कि ये छः एक्स पाँच एक्स से कितना अंतर है, यहाँ पर x का अंतर है, x जो का अंतर है जो कितना दे रखा है आपको पच्चीस दे रखा है, यानी कि ये चौड़ाई पाँच एक्स है वो छः एक्स से पच्चीस कम है, तो x का मान पच्चीस हो चुका है। अब उसने पूछा है मैदान का परिमाप पूछा है, ठीक है, तो हमारे पास देखो ये पच्चीस एक्स का मान, तो छः एक्स का यहाँ से मान कितना आ चुका है, पच्चीस को छः से करोगे मल्टीप्लाई तो आ जाएगा डेढ़ सौ आ जाएगा। पाँच एक्स का मान कितना आ जाएगा, पाँच को करोगे तो एक सौ पच्चीस आ जाएगा। तो हमारे पास लंबाई आ चुकी है एक सौ पचास, ठीक है, और चौड़ाई विड्थ आ चुकी है एक सौ पच्चीस, ये आ चुकी है। अब आप मैदान का परिमाप निकालना है। परिमाप क्या होता है, परिमाप क्या होती है, जो चारों मेर की बाउंड्री होती है यही परिमाप होता है। यानी कि इसमें दो बार लंबाई दे रखी है आपको और दो बार चौड़ाई दे रखी है, इन दिनों इन चारों को जोड़ना है आपको तो आ जाएगी। तो या तो आप इनको डायरेक्ट जोड़ लो, नहीं तो फॉर्मूला होता है टू टू लंबाई प्लस चौड़ाई, ये हो चुका है लंबाई प्लस चौड़ाई। तो दो लंबाई कितनी दे रखी है आपको, डेढ़ सौ दे रखी है, चौड़ाई कितनी एक सौ पच्चीस दे रखी है। इन दोनों को जोड़ोगे तो कितना आएगा, पीछे पाँच आ चुका है, सात आ चुका है, दो, दो सौ पिचहत्तर को दो से मल्टीप्लाई करना है, यानी दो को दो से करोगे तो चार सौ हो जाएगा और पिचहत्तर को करोगे तो डेढ़ सौ हो जाएगा, यानी पाँच सौ पचास आ जाएगा, पाँच सौ पचास मीटर आ जाएगा, पाँच सौ पचास मीटर। नहीं तो हम क्या है यहाँ से डायरेक्ट देख के भी आप सवाल को कर सकते हो, डायग्राम को देखकर कि दो लंबाई है, एक लंबाई डेढ़ सौ की होती है तो दो लंबाई कितने की हो जाएगी, तीन सौ की हो जाएगी, यानी इतनी इतनी बाढ़ निकाल ली। अब चौड़ाई में कितनी एक सौ पच्चीस, तो दो कितनी हो जाएगी दो सौ पचास, दोनों को जोड़ोगे तो पाँच सौ पचास। ये आप डायग्राम से कर सकते हो। तो मैंने दोनों तरीके से आपको बताया है। सवाल नंबर इकहत्तर, एक आदमी एक सावधि जमा योजना में दस परसेंट चक्रवृद्धि ब्याज की दर पर दो वर्ष में सोलह हजार की राशि जमा करता है, यानी वो दस परसेंट चक्रवृद्धि ब्याज पर दो वर्ष के लिए अपनी सोलह हजार की राशि लगाता है। ब्याज कैसे दे रहा है, छह महीने के आधार पर मिलेगा उसको। परिपक्व होने के बाद उसको कितनी राशि मिलेगी ये पूछा गया है। परिपक्व होने के बाद में यानी कि दो साल के बाद में उसको कितने राशि मिलेगी ये पूछा गया है। और जो ब्याज है वो छः माही पे आधार पर लगेगा, यानी छः महीने बाद ब्याज काउंट किया जाएगा। तो छः महीने बाद है हमारी, देखो दर तो दस परसेंट दे रखी है और वर्ष दो वर्ष दे रखे हैं। जब यदि छः महीने बोला तो ये एक साल का है दस परसेंट, तो छः महीने का कितना हो जाएगा इसका आधा, और वर्ष कितने हो गए छः महीने में, यानी टाइम कितना हो गया छः महीने में, चार हो जाएंगी छः माही, छः छः महीने के चार छः माही हो गई दो वर्ष में। तो हम कहेंगे कि दर तो हो गई आधी हो जाती है जब भी छः माही की बात करते हैं, और जो टाइम है वो कितना हो जाता है, डबल हो जाता है। ये हो चुका है हमारे पास। अब यहाँ से अमाउंट निकालना है हमको परिपक्व होने के बाद। अब देखो चार साल का निकालना होता है ना, तो हम कुछ भी नहीं करता, हमें फॉर्मूला ही लगाना पड़ता है। तो P हो गया जो आपका प्रिंसिपल है, स्टार्टिंग में जो राशि दी है, यानी कि मूलधन प्लस वन प्लस क्या हो जाएगा दर रेट बटे हंड्रेड, इसकी पावर एन, इतना आपको ये पर्स दे रखे हैं। तो अब मान रखते हैं यहाँ पर सोलह हज़ार तो राशि हो चुकी है। इसके बाद में वन प्लस दर रखोगे कितनी देर की आपको पाँच बटे सौ, और साल कितने हैं चार, इस प्रकार से हो चुके हैं। अब इसको यदि आप और सॉल्व करोगे तो सोलह ये आ जाएगा और नीचे क्या आ जाएगा एलसीएम लेने पे यहाँ पे एक सौ पाँच बटे सौ की पावर फोर इस प्रकार से आ जाएगी। अब देखो इनको और सरल करना पड़ेगा।
तो ये तो हो चुका है सोलह हज़ार। अब ये आ चुका है, इसको यदि काटते हो आप तो इक्कीस बटे बीस की पावर फोर आ जाता है, इक्कीस बटे बीस की पावर फोर आ जाता है, इक्कीस बटे बीस की पावर फोर आ जाता है। तो और ज़्यादा सरल करने पर अब क्या होगा, देखो नीचे है ना कितना आएगा, ऊपर तो है सोलह हज़ार, इसको हम चार बार लिख सकते हैं इक्कीस इक्कीस क्योंकि पावर चार है, और नीचे भी इसी प्रकार बीस इंटू बीस इंटू बीस इंटू बीस इस प्रकार से लिख सकते हैं। अब ये तीन पावर तो तीन जी तीन जीरो तो तीन जीरो ये कट चुकी है, बाकी बचा दो दो चार बार, तो इन सब दो दो से ये सोलह कट जाएगा आपका। अब आपके पास ऊपर तो बच चुका है कितना, नीचे तो एक जीरो बची है और ऊपर चार बार इक्कीस बचा है। इन सबको जब आप मल्टीप्लाई करोगे, करना पड़ेगा मल्टीप्लाई, तो इन सबको जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो आपका कितना आ जाएगा, देखो ऐसे कर लो आप, पहले 21 को 21 से मल्टीप्लाई कर लो, यानी 21 का स्क्वायर कितना होता है 441, वापस से 441 हो जाएगा, ये हो चुका है। अब आपको क्या करना पड़ेगा, इन दोनों को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और नीचे 10 है। ऐसा करने पर क्या होगा, हमारा आंसर आ जाएगा। आंसर कौन सा है, जो पहला आंसर है वो आपको इनको मल्टीप्लाई करने पर आ जाएगा और मल्टीप्लाई हमें करना पड़ेगा। क्वेश्चन नंबर बहत्तर, यदि सम बहुभुज का प्रत्येक आंतरिक कोण 144 डिग्री का दे रखा है तो बहुभुज में भुजाओं की संख्या पूछी है। तो भुजाओं की संख्या क्या होती है जब आंतरिक कोण दिया होता है, n बराबर तीन सौ साठ बट्टे एक सौ अस्सी माइनस थीटा। थीटा का मान यदि आप यहाँ पर रखते हो एक सौ चौवालीस, ठीक है, यदि हम 180 में से 40 घटाते हैं तो हमारे पास 40 बचता है, चार और घटाने हैं तो कितना बचेगा, 36 बचेगा, यानी नीचे 36 बचा है, ऊपर 360 है, काटोगे तो 10, यानी उस बहुभुज की भुजाएं कितनी हो चुकी है, 10 हो चुकी है। ऑप्शन नंबर एक हो चुका है। सवाल number 79, sine theta minus cos theta बराबर जीरो दे रखा है, इसका मान आपसे पूछा गया है। तो इसको यदि आप करोगे, sine theta minus cos theta बराबर जीरो कब आएगा, यानी कि साइन का भी मान और कोस का मान यदि बराबर आया है तब जीरो आता है। तो साइन थीटा और कोस थीटा कब बराबर आते हैं, जब 45 होता है। थीटा बराबर जब 45 होता है तो साइन का मान और कोस थीटा का मान बराबर होता है, बराबर होता है, इसका मान घटाने पर जीरो आएगा। तो हमें पता चल चुका है यहाँ से थीटा बराबर 45 होगा। बस अब आपको इसमें रखना है ये कि साइन 45 प्लस कोस 45 ये कितने के बराबर है, तो एक बट्टे अंडरूट दो प्लस एक बट्टे अंडरूट दो ये हो जाएगा। तो एलसीएम लेने पर नीचे तो अंडरूट दो ऊपर दो आ जाएगा।
ठीक है, तो यहाँ यदि करोगे और सॉल्व तो क्या आएगा, ये आ जाएगा, देखो ऊपर दो है उसको हम क्या लिख सकते हैं, अंडरूट दो इंटू अंडरूट दो, और नीचे अंडरूट दो है ही, अंडरूट दो से अंडरूट दो कट जाएगा, आंसर आएगा अंडरूट दो, ऑप्शन नंबर तीन। सवाल नंबर 81, चीनी के मूल्य में 25 परसेंट की गिरावट आती है तो एक परिवार को इसके उपभोग में कितने परसेंट की वृद्धि करनी चाहिए ताकि बजट पूर्ववत रहे। अब क्या है कि चीनी का मूल्य गिर गया है तो वो कह रहे हैं कि उपभोग उनको और कितनी ज़्यादा चीनी लानी चाहिए कि जो उनका बजट है वो बराबर रहे। तो 25 परसेंट को हम क्या लिखते हैं भिन्न के अंदर एक बटे चार लिखते हैं, यानी चार से एक गिरकर कितना हो गया है, तीन हो गया है मूल्य। तो हमें बजट को पूर्ववत रखने के लिए क्या करना पड़ेगा, तीन से चार करना पड़ेगा, कितना बढ़ाना पड़ेगा, एक बढ़ाना पड़ेगा। ठीक है, तो एक किस पे बढ़ाया, तीन पे बढ़ाया, तो परसेंटेज बनाने के लिए सौ से मल्टीप्लाई करते हैं, ये आ जाएगा तैंतीस सही एक बटे तीन परसेंट आ जाएगा, तैंतीस सही एक बटे तीन परसेंट आ जाएगा, ऑप्शन नंबर एक हो चुका है। सवाल नंबर 85, चाय के मूल्य में 20 परसेंट की कमी की गई, पुनः वास्तविक मूल्य लाने के लिए इसके मूल्य को कितना वृद्धि करना पड़ेगा। देखो 20 परसेंट की कमी की गई, 20 परसेंट को एक बटे पाँच लिखते हैं, यानी कि पाँच से एक घटाकर चार हो चुका है। कहने का मतलब ये क्योंकि एक है ऊपर, एक घटा दिया, चार हो चुका है, तो चार से हमको एक बढ़ाना पड़ेगा, पाँच करना पड़ेगा। ठीक है, एक किस पे बढ़ाना पड़ेगा, चार पर, परसेंटेज के लिए सौ से मल्टीप्लाई करते हैं, पच्चीस परसेंट आ चुका है, ऑप्शन नंबर चार हो चुका है, यहाँ ऑप्शन नंबर दो हो चुका है, पच्चीस परसेंट। सवाल नंबर छियासी, तीन शहर दिल्ली, मुंबई और चेन्नई में वर्ष 2002 से 2003 तक वर्षा को दर्शाने वाले निम्नलिखित ग्राफ का अध्ययन करें और प्रश्न का उत्तर दें। अब देखो चार शहर दिए, जो नीले से है वो दिल्ली है, जो ऑरेंज से है वो मुंबई है और जो ग्रे कलर से है वो चेन्नई है। और चार साल यानी चार सालों के अंदर तीन वर्षों, चार सालों के अंदर तीन शहरों के अंदर वर्षा का अनुपात दिया, वर्षा का जो ये कितनी वर्षा हुई है ये दर्शाया गया आपको एमएम के अंदर। कि जैसे 2000 की बात करें तो दिल्ली के अंदर 50 mm बारिश हुई है और मुंबई में 70 mm हुई है, चेन्नई में 90 mm हुई है, इस प्रकार से। तो मुंबई में कितनी औसत वर्षा हुई है, सबसे पहला सवाल तो ये पूछा गया है। तो देखो मुंबई की बात करते हैं तो पहले साल कितनी हुई 70, दूसरे साल 90, तीसरे साल 80 और चौथे साल 130। इन सबको जोड़ो तो सात को यदि नौ से जोड़ते हैं 16 और आठ जोड़ते हैं तो 24, 24 में अब यदि हम तीन जोड़ते हैं तो 27 और 10 और जोड़ना है सैंतीस, सैंतीस पीछे एक जीरो है, चार से करो औसत निकालने के लिए, चार से डिवाइड करेंगे क्योंकि चार सालों का है।
अब जब आप इसको डिवाइड करोगे, चार निम छत्तीस आता है, दस बचा, दो बार जाएगा दस। अब देखो बचा कितना, यहाँ पर दो बचा है आपके पास, तो हमें एक जीरो उतारने के लिए पॉइंट लगाना पड़ेगा, तो बानवे पॉइंट पाँच आ जाएगा, ये बानवे पॉइंट पाँच आ जाएगा, ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा यहाँ से। सवाल नंबर सत्तासी, किसी विशेष वर्ष में पिछले वर्ष की तुलना में औसत वर्षा में वृद्धि या कमी का उच्चतम प्रतिशत कितना है? तो देखो ये कह रहा है कि पिछले वर्ष की तुलना में अगले वर्ष में किसके अंदर जो प्रतिशत वर्षा है वो उच्चतम है पिछले वर्ष की तुलना में, यानी किस वर्ष में पिछले वर्ष की तुलना में बारिश का जो प्रतिशत है वो अधिकतम है, ये पूछा गया है। औसत की बात कर लो और चाहे टोटल बात कर लो, एक ही बात है, क्योंकि जिसका टोटल ज़्यादा होगा उसी का औसत ज़्यादा होगा। तो देखो पहले वर्ष का टोटल करना है, दूसरे का टोटल करना है, तीसरे का, चौथे का टोटल करना है, सबसे पहले तो ये काम करना है। तो जल्दी से आप जोड़ो, पाँच को सात से जोड़ा बारह और नौ जोड़ा इक्कीस, एक सौ दस आ चुका है। दूसरे को जोड़ो, सात को नौ, सात को यदि हम नौ से जोड़ते हैं, सात और नौ सोलह और चार चौबीस, दो सौ चालीस। इसको जोड़ो, ग्यारह और चौदह जोड़ोगे तो पच्चीस हो जाएगा, आठ जोड़ोगे पच्चीस में तैंतीस हो जाएगा। अब यहाँ पर ये हो चुका है आठ और इनको जोड़ोगे चौदह, चौदह और तेरह हो जाएगा दो सौ सत्तर, चौदह तेरह दो सौ सत्तर ये आ चुका है। अब देखो पिछले वर्ष की तुलना में अधिकतम, तो सबसे पहले तो आप अंतर देखो, दो सौ चालीस की बात करें तो पिछले वर्ष से कितना अधिक है, तीस अधिक है। कितना अधिक है, तीस अधिक है, प्लस का तीस अधिक है, ठीक है। यहाँ पर कितना अधिक है, तो यहाँ पर अधिक है चालीस, तो ये हो चुका है साठ, साठ और तीस नब्बे अधिक है पिछले वर्ष की तुलना में, यानी तीन सौ तीस दो सौ चालीस की तुलना में कितना अधिक है, नब्बे अधिक है। अब यहाँ पर देखो कितना है अंतर, यहाँ पर आ रहा है, ये आ रहा है साठ का अंतर, ठीक है। वृद्धि भी हो सकती है और कमी भी हो सकती है, अधिकतम देखना है कि वृद्धि हुई है या कमी हुई है और कौन से वर्ष में हुई है। तो हमने पिछले वर्ष की तुलना में ये निकाल लिया है, ये तो अंतर निकाल लिया है पिछले वर्ष की तुलना में। अब पिछले वर्ष की तुलना में हमें परसेंटेज निकालना है, तो पिछले वर्ष में कितना था दो सौ दस, तो दो सौ दस का परसेंट निकालना है और यहाँ पर दो सौ चालीस का परसेंट निकालना है और यहाँ पर तीन सौ तीस का, यानी कि तीस दो सौ दस का कितना परसेंट। अब आपको बताना है कि इसमें सबसे अधिक वृद्धि किस में हुई है, उच्चतम वृद्धि या कमी किस में, यानी कि सबसे ज़्यादा मान कौन से का आ रहा है इनमें, ये बताना है हमें। तो देखो जीरो से तो जीरो कट गई सब में, जीरो से तो जीरो कट चुकी है। अब आप देखो सबसे अधिक वृद्धि किसमें दिखाई देगी आपको? 24 का 10 परसेंट। अब देखो 21 के 10 परसेंट की बात करते हैं तो कितना होता है, 2.1 है, 2.1 है, यानी कि ये 10 परसेंट से तो ज़्यादा है, क्योंकि यहाँ ऊपर 3 है, जो 3 कितना है 10 परसेंट से तो ज़्यादा है, लेकिन 10 परसेंट से तो ज़्यादा है। और 20 परसेंट की बात करें तो टू फोर पॉइंट टू होगा, 4.2 से कम है, यानी कि ये 20 और 30 10 परसेंट के बीच में है। पहली चीज़ तो ये 20 और 10 के बीच में लगभग 15 परसेंट के आसपास होगा। दूसरे की बात करते हैं, दूसरे की बात करते हैं 9 है ना, 24 का कितना होगा, तो 24 का 10 परसेंट बात करें 2.4 होता है, इसका 20 परसेंट की बात करें तो 4.8 होता है, और इसका भी डबल करेंगे तब आएगा 9.6, यानी कि ये 40 परसेंट से कुछ कम है, यानी 40 परसेंट के आसपास है ये, ठीक है। नब्बे चौबीस, चौबीस के नौ है ना, जो 24 के 40 परसेंट के आसपास है, ये कहने का मतलब है। और 33 का 10 परसेंट थ्री पॉइंट थ्री होता है और 20 परसेंट सिक्स पॉइंट सिक्स होता है, यानी कि ये जो 6 है ऊपर, ये 20 परसेंट तो इसका 6.6 होता है 33 का, मगर ऊपर तो कितना है 6 है, यानी कि ये तो 20 परसेंट से कम है और ये लगभग 10 परसेंट से 20 परसेंट के बीच में है, और ये लगभग 40 परसेंट से थोड़ा सा कम है, 40। तो सबसे बड़ा कौन सा हो गया है परसेंटेज में, दूसरा वाला हो चुका है, ये वाला तीसरा वाला हो चुका है, तीसरा वाला हो चुका है, यानी कि 2002 हो चुका है। अब उसने पूछा है कितना कम है, ये भी निकालना पड़ेगा, अधिकतम उच्चतम कितना है, तो हमें इसकी वैल्यू निकालनी पड़ेगी। नब्बे दो सौ चालीस इंटू सौ, इसको सॉल्व करना पड़ेगा आपको। तो जीरो से तो देखो जीरो कट चुकी है, अब तीन से यदि काटेंगे तो ये तीन आ जाएगा और यहाँ पर कितना आ रहा है, आठ आ रहा है। अब हमारे पास आ चुका है तीन सौ बट्टे आठ आ चुका है। अब भाग दोगे इसमें, दो का भाग कितनी बार जाएगा, नहीं आठ का भाग, आठ कम आठ, आठ दून सोलह, आठ तीन चौबीस, तीन बार जाएगा, चौबीस आ चुका है। अब छः और साठ बच चुका है, आठू सातू छप्पन होता है, छप्पन आ चुका है, छप्पन, हम्म, और अब आगे छप्पन आ चुका है, चार बचा तो पाँच बार जाएगा, सैंतीस पॉइंट पाँच आ चुका है। ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा यहाँ से। सवाल नंबर 88, किस वर्ष में चेन्नई की वर्षा में वृद्धि या कमी प्रतिशत अधिकतम है, यानी किस वर्ष में प्रतिशत वर्षा वृद्धि या कमी प्रतिशत व यानी किस वर्ष में वृद्धि या कमी का प्रतिशत अधिकतम है, ये पूछा गया है।
इस वर्ष में चेन्नई में, केवल चेन्नई की बात कर रहा है, तो देखो यहाँ पर चेन्नई में नब्बे है पहले वर्ष में, दूसरे में अस्सी है, तीसरे में तीसरे में एक सौ चालीस है और चौथे में अस्सी है, ये तो दे रखा है। अब अधिकतम कमी पिछले वर्ष की तुलना में, तो यहाँ देखो कितना आया, दस की कमी हो चुकी है। यहाँ पिछले वर्ष की तुलना में बात करें तो कितना आएगा, साठ की वृद्धि हो चुकी है। और यहाँ पर बात करें तो कितने की कमी हुई है, साठ की कमी हुई है। अब देखो ये साठ साठ है और ये तो दस ही है, तो इसको तो लेने से कोई फ़ायदा ही नहीं है, ये दोनों में से ही होगा कोई अधिकतम वृद्धि या कमी, दोनों साठ साठ है, अब कौन सा लें। तो देखो ये साठ की जो है ना वृद्धि अस्सी पर हुई है क्योंकि पिछले वर्ष, और ये साठ की जो वृद्धि हुई है ना एक सौ चालीस पर हुई है, तो इसका ही परसेंटेज ज़्यादा आएगा, इसका नहीं आएगा क्योंकि ये कम पर है, ये नीचे ज़्यादा है हर, तो ये वाला होगा। चाहे आप इसका परसेंटेज निकाल लो, मगर निकालना यहाँ पर आपको इतना निकालना, आपको निकालने से ज़्यादा यहाँ आपको इन चीज़ों का समझना ज़्यादा ज़रूरी है कि ये किस प्रकार से आया है। तो साठ बटे अस्सी करने पर देखो नीचे नीचे हर किसका बड़ा है, इसका, तो ये तो कम आएगा और ये ज़्यादा आएगा, तो इसलिए क्योंकि ये एक सौ जो साठ की वृद्धि हुई है अस्सी पर हुई है और ये साठ की वृद्धि एक सौ चालीस पर हुई है, तो इसलिए परसेंटेज में किसका मान ज़्यादा आएगा, इस वाले का ज़्यादा मान आएगा। तो ये वाला हो चुका है, कब, दो हज़ार दो हो चुका है, ऑप्शन नंबर हमारा दो हो जाएगा। और 89 उस विकल्प का चयन कीजिए जो उच्चतम वर्षा वाले शहर के साथ उसकी औसत वर्षा को भी दर्शाता है। उच्चतम वर्षा वाले शहर के साथ, उच्चतम वर्षा वाले शहर के साथ उसकी औसत वर्षा को भी दिखाता है। अब इसने पूछा है कि किस शहर की वर्षा सबसे ज़्यादा हुई है, और औसत तो उसी का ज़्यादा होगा जिसका योग ज़्यादा होगा। तो सभी शहर की जोड़ना है, तो इस पहले वाले शहर को जोड़ो, दिल्ली को चारों में जोड़, तीनों चारों में जोड़ना पड़ेगा। तो यहाँ से पाँच सात ग्यारह और ते है, इसको जोड़ना पड़ेगा। पाँच और सात बारह, बारह और ग्यारह कितना होता है, तेईस। तेईस में छः जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा, तेईस में छः जोड़ने पर उनतीस आ जाता है। इसी प्रकार से दूसरे वर्ष दूसरे शहर को मुंबई है उसको जोड़ोगे सात और नौ हो जाता है सोलह, सोलह में आठ जोड़ोगे चौबीस, चौबीस में तेरह जोड़ोगे तो सत्ताईस और सैंतीस आ जाएगा। अब चेन्नई की बात करते हैं तो नौ और आठ जोड़ोगे तो आठ और आठ सोलह और एक सत्रह हो जाएगा। सत्रह में चार जोड़ोगे, सत्रह और चार इक्कीस और दस इकतीस, इकतीस में आठ जोड़ने पर थर्टी नाइन आ जाता है। योग जिसका ज़्यादा है उसी का औसत ज़्यादा होगा, तो किसमें औसत वर्षा सबसे अधिक हुई है? ये चेन्नई के अंदर हुई है, थर्टी नाइन, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। बाकी हमें ये कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है कितनी औसत वर्षा हुई है, बस यहाँ से हो चुका है। औसत आपको यदि कैलकुलेट करना हो तो इनके पीछे एक एक जीरो और थी, तीन सौ नब्बे बटे फोर कर देना, वो भी मिल जाएगा आपको, मगर उसको नहीं निकालना है हमें। तो यहाँ पर दोस्तों आज का हमारा पेपर समाप्त हो चुका है। ये आपको कैसा लगा ये आप ज़रूर कमेंट में बताना, और कोई सवाल नहीं समझ में आया तो वो भी आप कमेंट कर सकते हैं। Thank you दोस्तों।